Hello friends, welcome back to Pi Study Circle. So guys, आज की वीडियो में मैं आपको बता दूंगी कि भाई आपका जो बायोलॉजी सब्जेक्ट है 12th NIOS वाले बच्चों का, उसका पेपर किस तरीके से आता है, पेपर किस तरीके से आएगा, MarkingScheme क्या होगी, पेपर का पैटर्न क्या है, सारी चीज़ें हम एक के बाद एक डिस्कस करेंगे। गाइस, जैसे पिछली वीडियोज़ में मैंने आपको फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, इसके अलावा जो है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, हिंदी, इंग्लिश, इन काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स के सैम्पल Question Paper दिखाए थे कि आपका कौन सा पेपर किस तरीके से आता है। तो उन सभी वीडियोज़ का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बायोलॉजी की। यहाँ पर मैं आपको हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों ही मीडियम वाले बच्चों को बताने वाली हूँ कि पेपर किस तरीके से आता है, क्योंकि एक ही पेपर के अंदर दोनों ही मीडियम आपको मिलते हैं। बस आपने जो मीडियम सेलेक्ट कर रखा होता है उसी के अकॉर्डिंग आप अपनी लैंग्वेज को चूज़ करते हो और फिर अपने आंसर लिखना स्टार्ट करते हो। चलिए, पिछली वीडियोज़ के डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप चेक कर लेना। इसके अलावा टीएमए के सोल्यूशंस भी बहुत अच्छे तरीके से बायोलॉजी का भी और अलग अलग सब्जेक्ट्स का, हिंदी प्लस इंग्लिश मीडियम दोनों ही सब्जेक्ट्स के टीएमए के सोल्यूशन हमारे चैनल पर बहुत अच्छे से अवेलेबल है। बाकी टीएमए के सॉल्यूशंस का लिंक भी मैं आपको नीचे दे दूंगी। छः के छः क्वेश्चन के आंसर बहुत अच्छे तरीके से एक्सपर्ट टीचर के थ्रू आपके लिए लिखवा कर हम लोग लाए हैं, तो देख लेना, काफ़ी सारे बच्चों ने बेनिफिट उठाया है उसका भी। तो link in the description box, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हो। चलिए, तो देखिए यहाँ पर डिस्कस करेंगे, इंस्ट्रक्शन नहीं पढ़ते, फटाफट से आ जाते हैं कि भाई क्या है आपका, सभी क्वेश्चन करने हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन बेसिकली गाइस आपका यहाँ से स्टार्ट होगा। आपका जो स्टार्टिंग होगा क्वेश्चंस की वो होगी एमसीक्यूज से। किससे? मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन से। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे स्टार्टिंग में आपके। क्वेश्चन नंबर वन आप देख सकते हैं। अच्छा, अगर आप इस पेपर को भी अच्छे से तैयार कर लोगे तो इसमें से भी आपके कई सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे एग्जाम के अंदर देखने को, क्योंकि NIOS बोर्ड की बात करूँ तो NIOS बोर्ड काफ़ी you know time अपना पेपर रिपीट करता है, आपको वही क्वेश्चन घुमा फिरा के मिल जाते हैं। तो लास्ट ईयर के तीन चार साल के आप लोग तैयार कर लो, उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। तो देखिए, पहला ये आपका एमसीक्यूज़ है, जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो इसको देख सकते हैं, बाकी जो हिंदी में जिन्होंने सेलेक्ट कर रखा है वो इससे देखकर जो है तैयारी कर सकते हैं। ये मल्टीपल चॉइस है आपका, इस तरीके से ये एक एक नंबर के क्वेश्चन होते हैं मल्टीपल चॉइस। दूसरा क्वेश्चन, देन आपका थर्ड क्वेश्चन, फिर आपका फोर्थ क्वेश्चन, ये भी वन मार्क का है, एमसीक्यूज़ ही है। तो आप देख सकते हैं, हैंड टू हैंड वीडियो को पोस्ट करके आप लिख सकते हैं इनको, ताकि आपके पास कुछ हो कि भाई हाँ कहाँ से हम तैयारी करें। छठा जो है वो भी आपका वन मार्क का एमसीक्यूज ही है, आप लोग देख सकते हैं कि असंग जनन का अर्थ क्या है। ऐसे ही सेवन्थ क्वेश्चन, ये भी अगेन आपका एमसीक्यूज है। और बात करूं आठवें क्वेश्चन की तो अगेन आपका ये भी एमसीक्यूज है। मतलब गाइस टोटल आपके जो आठ क्वेश्चन होंगे बायोलॉजी के अंदर शुरू में, टोटल एक एट आपके एमसीक्यूज क्वेश्चन होंगे। ठीक है, सही टिक करना है आपको, सही से अगर अपने सिलेबस को पढ़ेंगे तो गलत टिक नहीं कर पाएंगे, अच्छे से पढ़ोगे तो पूरे नंबर ये जो आपके एमसीक्यूज़ के हैं वो पूरे के पूरे मिल जाएंगे। क्योंकि अगर आप सही टिक करते हो तो एक नंबर पूरा मिल जाता है और गलत लगाते हो तो फिर कुछ भी नहीं मिलता उसमें, है ना। तो सही से टिक करिए, अपने डीपली अपने सिलेबस को पढ़िए। तो गाइस जो हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन से स्टार्टिंग होती है वो दो नंबर वाले क्वेश्चन की हो जाती है। तो नाइन, टेन, इलेवन, ट्वेल्व आप लोग देख सकते हैं, ये सब दो दो नंबर वाले क्वेश्चन है, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों ही मीडियम में गिवन है, आप देख सकते हो इनको। फटाफट से वीडियो पॉज करके आप लिख सकते हो। तो नाइन से स्टार्टिंग हुई है दो नंबर के क्वेश्चन की, नाइन के बाद आपका थर्टीन, थर्टीन भी आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन है, थर्टीन का हिंदी ये रहा, हिंदी इसका मीडियम। फोर्टीन भी आपका ये रहा, फोर्टीन अगेन आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन है। और उसके बाद फिफ्टीन। गाइस अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं, लगता है कि हाँ आपकी इससे थोड़ी बहुत हेल्प हुई है, क्योंकि यहाँ पर तो खाली मैं सैंपल Question Paper दिखा रही हूँ, बाकी साथ ही साथ जो है दूसरी प्लेलिस्ट में हमने Solve पेपर भी शो करना आपको शुरू कर दिया है, तो उसका लिंक भी देख लेना आप, प्लेलिस्ट जाकर चेक कर लेना। अलग अलग सब्जेक्ट से पूरे के पूरे Solve पेपर हम हम आपको दे रहे हैं, जिसमें आंसर सहित आपको सारी चीज़ें मिल रही हैं, ठीक है। तो चैनल को subscribe कर लेना अगर पहली बार आए हो चैनल पर तो। और पंद्रह क्वेश्चन है आपका, ये भी दो नंबर का है। सोलहवां क्वेश्चन है, ये भी आपका गाइस दो ही नंबर का है। सो नाइन क्वेश्चन से हमारी स्टार्टिंग हुई है 2 मार्क्स के क्वेश्चन की। सेवनटीन क्वेश्चन की बात करूँ तो ये भी अगेन आपका 2 मार्क्स का है। फिर आपका एटीन क्वेश्चन जो होगा वो भी गाइस आपका 2 मार्क्स का ही होगा। और एटीन के बाद गाइस आपका नाइनटीन क्वेश्चन भी कितने मार्क्स का है, 2 मार्क्स का ही है। नाइनटीन के बाद ट्वेंटी, ट्वेंटी अगेन टू मार्क्स का है। इसके बाद जो है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, ट्वेंटी वन से जो स्टार्टिंग होगी ना वो हो जाएगी फोर मार्क्स के क्वेश्चन की। मतलब क्वेश्चन नंबर नाइन से लेकर आपका जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक है वो टोटल आपके 2 मार्क्स के क्वेश्चन है। 2 मार्क्स के क्वेश्चन बहुत सारे हैं, कम से कम तीन से चार लाइन में आप इसका आंसर देंगे, ठीक है, जितने भी 2 मार्क्स के क्वेश्चन हैं। अब बस आपका जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से स्टार्टिंग हो जाती है लॉन्ग क्वेश्चन की, मतलब दो से थोड़ा सा ज़्यादा, दो नंबर से तो खैर ज़्यादा है ये, तो चार नंबर का क्वेश्चन है, तो थोड़ा सा वर्ड लिमिट बढ़ानी पड़ेगी आपको यहाँ पर। ऐसे ही फिर ट्वेंटी टू क्वेश्चन है तो ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू, फिर ट्वेंटी थ्री, उसके बाद ट्वेंटी फोर, ये भी आपका फोर मार्क्स का है। ट्वेंटी फाइव, ये भी अगेन आपका गाइस फोर मार्क्स का ही है। ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी सिक्स, तो गाइस ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी सिक्स तक कितने क्वेश्चन, ट्वेंटी वन से ट्वेंटी सिक्स तक जो आपके क्वेश्चन हैं वो फोर मार्क्स के हैं, ठीक है, चार नंबर वाले क्वेश्चन है वो। चलिए अब हम देख लेते हैं और ज़्यादा इससे जो लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं वो गाइस आपके ट्वेंटी सेवन से स्टार्ट हो जाते हैं, छः नंबर का क्वेश्चन स्टार्ट हो जाता है आपका। तो गाइस सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन है आपका, काफ़ी लॉन्ग क्वेश्चन है ये। तो देखिए ट्वेंटी सेवन है आपका, फिर उसके बाद ट्वेंटी एट, ये हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों ही मीडियम में है, ये भी सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन है। चलिए उसके बाद आपका जो है ट्वेंटी नाइन जो हमारा क्वेश्चन है, again this is six marks question, आप लोग देख सकते हो इसको भी, ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन भी सिक्स नंबर का है। चलिए ट्वेंटी नाइन के बाद गाइस आपका जो थर्टी क्वेश्चन होगा तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन होगा इस पेपर का, तो थर्टी क्वेश्चन भी आपका गाइस <clears throat> सिक्स मार्क्स का ही है। तो गाइस कुछ इस तरीके से आपका पेपर होता है फिनिश। अगर मैं बात करूँ थ्योरी इसके पेपर की, मतलब बायोलॉजी के पेपर की, सो गाइस ये आपका एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, इसमें थोड़ा सा प्रैक्टिकल भी है आपका। एट्टी मार्क्स का पूरा पेपर है ये। अगर थ्योरी की बात करूँ तो थ्योरी वाला पेपर कितने नंबर का है, एट्टी मार्क्स का है। टाइमिंग क्या है इसकी, तीन घंटे ही है। ट्वेंटी मार्क्स का इसमें आपका प्रैक्टिकल है, तो प्रैक्टिकल भी आप अच्छे से दिए बायोलॉजी का। इसके अलावा ये पेपर आप तैयार करिए अच्छे से, इसके आंसर्स जो है ढूंढिए कहीं, जो भी आपके पास गाइड हो, कोई मटेरियल हो जहाँ आप पढ़ते हो, ट्यूशन वगैरह अगर कुछ भी, तो अच्छे से प्रीवियस ईयर तैयार कर लो आप, चार पाँच साल के अच्छे से आपका पेपर निकल जाएगा, इतनी मैं बोल सकती हूँ। बढ़िया तरीके से आप प्रीवियस ईयर कर लो प्रिपेयर। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना। इससे पिछली वीडियोस का लिंक सभी का आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, टीएमए का लिंक भी मिल जाएंगे आपको। इसके अलावा गाइस अगर आपके पास हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, हिंदी है, इंग्लिश है, तो इन सभी के सिलेबस की, होम साइंस की भी हमारे जो है चैनल पर अलग अलग प्लेलिस्ट बनी है, सिलेबस चल रहा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ हमने चला रखी है। घर बैठे आपका सिलेबस आराम से हो जाएगा बिना कहीं बाहर जाए।
ठीक है। इसके अलावा गाइज अगर आपके पास इंग्लिश सब्जेक्ट है तो इंग्लिश के लिए हमने एक नया चैनल शुरू किया है जिसका नाम है LEARN ENGLISH, LEARN ENGLISH by Tabassum। तो इस चैनल पर आपका इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है, इंग्लिश का सिलेबस पूरा समझाया जा रहा है, कैसे आता है, you know line by line chapters की एक्सप्लेनेशन हो रही है। तो LEARN ENGLISH चैनल का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ग्रामर वगैरह सारी चीज़ वहाँ कवर हो जाएंगी। इस चैनल को ज़रूर एक बार विजिट करना, सब्सक्राइब कर लेना अगर आपकी समझ में आए तो, ठीक है। तो गाइज आई होप आप को जो है पढ़ते रहिए, काफ़ी सारी वीडियोस हम लोग अपलोड करते ही रहते हैं डे टू डे। वीडियो कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। इसके अलावा मैंने एक प्लेलिस्ट आपको बताई है जहां पर हम Solve पेपर आपको जो है प्रोवाइड कर रहे हैं। Solve पेपर के लिए भी आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हो, देख सकते हो, बहुत सारी वीडियोज़ हैं जहाँ से आपकी हेल्प हो सकती है। चलिए guys, see you in the next video. Next video में किसी दूसरे टॉपिक के साथ, किसी दूसरे you know sample Question Paper के साथ। Till then keep study in Pi Study. Thank you so much and good bye.